राची छोड़ दीजे वो छोड़ दीजे वो छोड़ दीजे देखने नहीं आए यहां लोग बोता कि कुसल छेम तक भी अभी तक नहीं पूछा उस दिन ये लोग क्या कर रहे थे लातरा तुडे में मटन खा रहे थे नौकायान कर रहे थे मुकमंत्री सीटी बजा रहे थे पूड़ी तो सरम हानी चाहिए धया होनी चाहिए आप राधियों को सरच्छन दे रहे हम राची जा करके हम तारे चीजों को हम वहां इसको कलते हैं दस्तावेज के साथ हम बताने वाले हैं दुमका हत्याकान मामले में एक बार फिर बीजेपी ने सोरेन सरकार को आरे हाथ लेने का काम किया है बीजेपी विधायक दल के नेता बाबुलाल मरांडी ने इस मामले को लेकर राज्य सरकार पर चम कर हमला बोला है उन्होंने आरोप लगाया है कि सोरेन आदिवाशी काड़ खेलते हैं उन्होंने सवाल भी किया कि ऐसरमामलों पर सरकार गंभीर क्यों नहीं है बाबुलाल मरांडी ने आगे कहा कि मुख्य मंत्री हेमंध सोरेन और उनका परिवार न सिर्फ आदिवासी महिला विरोधी है बलकि संतालों के भी दुश्मन है संताल विरोधी मान सिक्ता रखने वाले लुटेरे और वेमान अफसरों को इनका खुला संवरक्षन है इसके कई प्रमार हमें दुमका में मिले हैं अब देखें जिस प्रकार से ताइस तारीकों प्राता का उस बच्ची के उपर पिट्रोल और पिर आग लगा देना और उसके बाद उनको सदर होस्पिटल ले जाते हैं और सदर होस्पिटल में दीन भर वहीं रहते हैं जबकि डॉक्टर उन्हीं कहा दिया कि यहां उनकी इलाज नहीं हो सकता है घर के लोग गरीब है कि कहीं उचीत इलाज के लिए नहीं ले जा सकते हैं पर सासन की ये जीमेवारी बनता था कि उनको यहां से एर लिप्ट कर सकते थे हलिकाप्टर से उसको उठा करके राची ले जाते बुकारों भी ले जा सकते थे पहले विए आप सब लोग को याद है निरवाया कांड हुई थी तो निरवाया को दिल्ली से एर इंबुलेंस से लिप्ट किया गया थर भरसक उनकी बचाने की कोशिज की गया और सिंगापूर तक सरकारी खर्चे से उनकी इलाज होई थी फिर पिछले दिनों इसी जारखर्ण में आपने देखा होगा 10 जून को राची में दंगाई जब सड़कों पर निकले और उस दंगाईयों के उपर पुलीश ने गोली चलाई कोई नदीम आंसारी करके को गोली लगी गायल हुए और 25 जून को उस लड़के को रीम्स से ग्रीन कोरीडोर बना करके रीम्स से लेकर के गुरुग्राम विदा अंता अस्पताल में उसको एर इंबूलेंस से सरकारी खर्चे से ले गए लेकिन अंकीता को नहीं ले गया है हेलिकॉप्टर आतार उनको उठा करके बहतर इलाज होता तो साइथ बच जाती है अब दीन भर राची दुमका के सदर अस्पताल में बची पढ़ी रहती है रात ना समें पूरी रात, पूरी दीन तब तो काफी नुकसान तो हो जाता है अगर समय से ईलाज होता तो बच्ची बचआता है एक और परिशासन और सरकार उनकी इलाज की व्यवस्ता नहीं होती है और दूसरी और अपराधियों को बक्चाने के लिए कैसे बचे उसकी पूरी वेवस्ता होती है, मुकमल वेवस्ता होती है देखे कि लड़की की उमर 16 साल लेकिन एफायर में क्या लिखा गया कि 19 साल, तकि आपराधियों को पचने का रास्ता मिल सके यहाँ शर्च है और उसके बाद भी लड़की ने जो यहाँ तो नहीं ग्रांची में दो नाम लिया लेकिन उस पर यह फायर नहीं हुआ बाद में पता चला कि जब उनकी लड़की की मिर्तियों होगी तब उसको भी कहा कि बहले मात्र सहरुक के ओपर बाद में छोटोगा अब यह क्या मतला वैसा इसके तो कारण है यहीं आप बचाने की कोशिस कर रहे हैं और इसलिए हमने कहा कि भई इस एक तो हमने कहा कि भई न्याय तभी मिलेगी और अंकीता की आत्मा को भी तभी सांती मिलेगी फर्स्ट रिक कोड कठीत करके तोरित कारवाई होना चाहिए सुनवाई होनी चाहिए आपरादियों को सजा होगी चाहिए कठोरदन और तूसरा जो मैं का रहा था कि 120B के तहत यहां के जो DSPA नूर मुस्थपा उनके बारे में बहुतें सिकायत है और वो इन लोगों को बचाने की प्रियास कर रहे हैं कोशिश कर रहे हैं एज को बढ़ा रहे हैं नाम पर तूसरी माग करते मुस्थफा के ओपर भी 120B के तहट उनके ओपर मुक्तमादर जोनी चाहिए और जहां सहरूख और छोटू खान जेल में है उसी जगा पर इनको भी पहुचानी चाहिए तभी यह न्याय मिल सकता है तभी उनके आत्मा को भी शांती मिल सकती है और तभी हम समझेंगे कि सरकार वास्तों में न्याय कर रही है और आस्चर छे साब दुमका से उनके छोटे भाई विदायक है अपने भी इसी से छेतर से पूरा उसके परिवार बगल में उनके भावी है राची होस्पिटल में यहां छोड़ दीए वो होस्पिटल में देखने नहीं आए यहां लोग बोता कि कुसल छेम तक भी अभी तक नहीं पूछा उस दिन ही लोग क्या कर रहे थे लातरा तो डे में मटन खा रहे थे नौकायान कर रहे थे मुकमंत्री सीटी बजा रहे थे ठोड़ी तो सरम हानी चाहिए धया होनी चाहिए मुआजा की सवाल नहीं है आप एक करोड की मुआजा दीजिए सवाल है कि उन अपराधियों को सजा देने की आप तो अपराधियों को जो बचार हैं उनको आप पदस्थापित कर रखे हैं हम तो और सारे मेरे पास जानकारिय सबूत है कि लोग किस प्रकार से आप राधियों को सवरच्छन दे रहे हैं हम राची जा करके हम तारे चीजों को हम होँआ इसको कलते हैं दस्तावेज के साथ हम बताने वाले हैं अपने राजिस जुड़ी हर ताजा ख़बरों के लिए आप हमें सब्स्ट्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दवाना ना भूले